I need a website. अच्छा, कुछ लोग ये कहते हैं कि ना मुझे website चाहिए, तो वो थोड़ा कंफ्यूज होते हैं कि website क्या होती है और किस तरह बनती है, क्या प्रोसेस होता है, क्या चीज़ें इन्वॉल्व होती हैं इसके अंदर। तो जब भी कोई बंदा कहता है ना मुझे website चाहिए, तो website होती क्या है? website होती है कि आपके पास एक एड्रेस बन जाता है A B C dot com, X Y Z dot com, इसको कहते हैं domain name, ठीक है। तो सबसे पहले हम ये बताते हैं कि जो website जब आपको चाहिए होती है तो website के लिए आपको सबसे पहले एक domain name चाहिए होता है कि जो कि आपकी कंपनी का नेम होता है या आपका पर्सनल नेम होता है। फॉर एग्जांपल मैं कह सकता हूँ A B C dot com, X Y Z dot com, तो ये आपको इसको डोमेन कहते हैं। तो जब भी आपने website बनवानी होती है तो आपको एक डोमेन बाय करनी पड़ती है। डोमेन के जो चार्जेस होते हैं वो ईयरली चार्जेस होते हैं कि आपको ईयरली पे करने पड़ते हैं। लेकिन जो डोमेन डॉट पी के होती है उस वो आपको उसके लिए आपको दो साल के लिए पे करना पड़ता है। जितनी भी डोमेन है पूरी दुनिया के अंदर उनके आप ईयरली चार्ज करते हो, डॉट पी के के भी ईयरली चार्ज करते हो, लेकिन डॉट पी के की जो डोमेन होती है ना मिनिमम टू इयर्स के लिए रजिस्टर होती है। तो सबसे पहले आप एक domain name ले लेते हो। domain name में होता क्या है कि जिस तरह ये डॉट कॉम भी होती है, डॉट पी के होती है, डॉट नेट होती है, डॉट पी के होती है, डॉट इन्फो होती है, डॉट बिज होती है, ठीक है। तो डिफरेंट इनको कहते हैं डोमेन की एक्सटेंशंस, ठीक है ना। Asif dot com, X Y Z dot com, A B C dot com, तो डिफरेंट आपकी डोमेन्स बन जाती हैं। तो आप domain name ले लेते हो। इसके मिनिमम चार्जेस होते हैं वो टू के पर ईयर होते हैं मिनिमम, ठीक है। अब कुछ कंपनीज होती हैं वो आपको ना वन थाउजेंड पर ईयर दे देती हैं, वन डॉलर टू डॉलर, लेकिन वो ज़्यादातर ना स्पैम होता है उसके पीछे ना, उनके पीछे कुछ लॉजिक्स लगे होते हैं कुछ उनके अंदर कि हम फर्स्ट ईयर इनको चीपर रेट्स में दे देंगे, नेक्स्ट ईयर हम इनसे एक्स्ट्रा चार्ज कर लेंगे। तो इसी तरह फिर एक hosting होती है। जब आप एक डोमेन ले लेते हो, डोमेन लेने के बाद आपने जो website या वेब पेज अपलोड करना होता है उसके लिए आपको स्पेस चाहिए होती है, जिसको hosting कहते हैं। तो जब भी आपको डोमेन चाहिए होती है साथ आपको उसके लिए hosting भी चाहिए होती है। hosting एक ऐसी जगह होती है जहाँ पे आपने फाइलें अपलोड करनी होती हैं, जहाँ पर डाटाबेस होती है आपकी। तो डोमेन के चार्जेस ईयरली होते हैं और जो hosting के चार्जेस हैं ये मंथली भी होते हैं और ईयरली भी होते हैं। और इसी तरह जो ये इसी तरह जो ये डोमेन की hosting के चार्जेस हैं तो ये भी वेरी करता है कंपनी टू कंपनी। अब आपको हज़ार रुपये पर मंथ भी मिलती है, हज़ार रुपये पर ईयर भी मिलती है और पचास हज़ार पर मंथ भी मिलती है। तो डिपेंड करता है कि जो आप hosting ले रहे हो ना वो किस तरह की स्पेक्स हैं, उसकी क्या स्पेस है, क्या प्रोसेसर है, क्या रैम है, हार्ड कितनी है, सर्वर कौन सा है। तो इसी तरह आपने hosting के पे करने होते हैं।
तो अब आप जब domain name आपने ले ली, hosting आपने ले ली, तो आप उसके बाद आप अपनी डोमेन पे कोई भी नाम बना सकते हैं, ईमेल आईडी बना सकते हैं, admin at your domain dot com, ठीक है। तो इसी तरह जब आप डोमेन ले ली आपने, hosting आपने ले ली, तो इसी तरह आप उस पर अपने बिजनेस ईमेल आईडीज बना सकते हो आप। अब बात हुई कि development charges, development charges, website आपने अगर डेवलप करवानी हो तो उसके भी डिफरेंट चार्जेस होते हैं। अगर एक website की, एक पेज की website है शायद कोई आपको फ्री में बना दे, दो पेज की शायद आपसे कोई दो हज़ार ले ले, पाँच हज़ार ले ले, दस हज़ार ले ले, पचास हज़ार ले ले, एक लाख ले ले, पंद्रह लाख ले ले। तो डिपेंड करता है कि आप किस तरह की website बना रहे हो आप। तो सम टाइम ये होता है कि आप वर्डप्रेस की बनी बनाई चीज़ें मिल जाती हैं, वो दस पंद्रह हज़ार में आपको मिल जाती है, सम टाइम आपको दस पंद्रह लाख में भी नहीं मिलती। तो इसलिए जो डेवलपमेंट चार्जेज हैं वो भी वेरी करते हैं कि आपकी website की स्पेक्स से हिसाब से कि आपको क्या क्या फीचर चाहिए। कुछ कहते हैं मुझे website चाहिए जिस पे मेरी प्रोडक्ट्स आ रही हों, फीचर्स आ रहे हों, शॉपिंग कार्ट का बटन हो, यूज़र ऑर्डर प्लेस कर दे, इंक्वायरी मुझे आ जाए, तो डिफरेंट चीज़ें होती हैं इसके अंदर। तो इसकी जो डेवलपमेंट की जो चार्जेस होते हैं वो डिपेंड करते हैं आपके फीचर्स की बेस पे, कितने फीचर्स चाहिए आपको। अगर आपको कोई क्वेश्चन है इसके अंदर तो आप कमेंट कर सकते हैं, तो मैं आपको वहाँ पर रिप्लाई कर दूंगा, या मुझे ईमेल कर दें।